राजस्थान के जोदपूर में दूसरी बार पड़ी सौकात के रूप में मिली बंदे भारत ट्रेन का शुकरवार को दुपैर साड़े तीन बचे पीम नरेंद्र मोदी ने उत्खाटन किया इसको लेकर पीम मोदी ने उत्तर प्रदेश के गोरखपूर से वर्च्वली हरी छंडी दिखा कर ट्रेन को रवाना किया इस दोरान उनके साथ वर्च्वल माध्यम से राजस्थान के राजिपाल, कालराज मिश्रा और सीम अशोक घहलोद भी जुड़े उत्खाटन समारों के दोरान जोधपूर रेलवे स्टेशन पर केंद्री मंद्री गजिंद्र सिंख शेखावत, बीजेपी जोधपूर जिलाद्यक्ष, देवेंद्र सालेचा और विधायक सूरिकांत व्यास के साथ ही कई नीता बहां मौजूद थे शाम को ट्रेन लगबग पॉने पाच बजे जोधपूर से साबरमती के लिए रवाना हुई जोधपूर रेलवे स्टेशन पर उत्सा और उत्सव जैसा महौल था हजारों लोग स्टेशन पर बंदे भारत ट्रेन को देखने और रवाना करने के लिए आए हुए थे जोधपूर से सांसद और केंद्री मंत्री घजिंद्र सिंग शेखावत ने कहा कि ट्रेन राजस्थान और गुजरात की दूरियां कम करेगी जोधपूर से लेके पाली तर्दी और रास्ते में भी स्टेशन परस्ती परसाथ करें आपको बतादे इस ट्रेन में आठ पोच है बंदिभरत ट्रेन सबता के 6 दिन चलेगी यह ट्रेन सुमवार से शनीवार तक संचालित होगी इस दोरान रवीवार को ट्रेन का मैंटेनेंस कारी होगा इस ट्रेन में सफर करने के लिए यात्तरी आयासीटीसी के आप से ओनलाइन टिकेट बुक करवा सकेंगे 9 जुलाई से इस ट्रेन का नियमित संचालन शुरू हो जाएगा रेलवे ने जोथपूर से साबरमती के बीच चलने वाली बंदे भारत ट्रेन का पूरा शेडियूल तैय कर लिया है इस तरह ट्रेन जोथपूर से साबरमती के बीच सिर्फ पांच स्टेशन उपर रुगेगी ट्रेन रास्ते में पाली, फालना, आबू रोड, पालनपुर और महरसाणना पर ठहराव करेगी वंदे भारत ट्रेन जोथपूर से साबरमती के बीच पूरे छे घंटे चलेगी इस रेल को 12461 और 12462 नमबर दिया गया है जोथपूर से वंदे भारत ट्रेन सुबह 5 बचकर 55 मिनट पर रवाना होगी और दोफैर 12 बचकर 5 मिनट पर साबरमती पहुँच जाएगी तो वहीं साबरमती से ये ट्रेन वापसी में शाम को 4 बचकर 45 मिनट पर रवाना होगी और जोदपूर देर रात 10 बचकर 55 मिनट पर पहुँच जाएगी वंदे भारत ट्रेन जोदपूर से साबरमती तक 646 किलोमेटर का सफर तै करेगी बाकी ट्रेन में जोदपूर से साबरमती जाने के लिए लगबख 7 से 8 घंटे का समय लगता है वंदे भारत ट्रेन से सफर 26 घंटे और 5 मिनट में ही पूरा हो जाएगा इस समय में ट्रेन जोदपूर से साबरमती का सफर तै कर लेगी साथ ही इसके चलते अन्य ट्रेनों की अपेक्षा इस ट्रेन में यात्रियों का करीब 2 घंटे का समय भी बचेगा